तो गाइज आज की इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं android 12 में आने वाले नए नए फीचर्स। जैसा कि आपको पता ही है कि जल्द से जल्द android 12 आने वाला है और इसमें क्या क्या नए फीचर्स आने वाले हैं सारा डिटेल इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। इसलिए वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा क्योंकि बहुत ही कमाल के फीचर्स आए हैं। और यहाँ पर इस अपडेट का मैं सबसे पहले आपको नाम बता देता हूँ। तो इसका नाम है मटेरियल यू और इसमें क्या क्या नए चेंजेस किए गए हैं और क्या क्या इसमें बदलाव किया गया है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि डिज़ाइन में, कलर में, शेप में, लाइट में, मोशन में, और इसे फास्ट कर दिया गया है। तो बात करते हैं सबसे पहले फीचर की। तो सबसे पहला फीचर है custom colour automatic change by wallpaper in theme, यानी कि जब आप android 12 में अपडेट कर लेंगे तो वहाँ पर जब भी आप कोई वॉलपेपर लगाएंगे तो उसका जो कलर होता है उस कलर के हिसाब से आपका सारा सिस्टम चेंज हो जाएगा। जैसे नोटिफिकेशन बार, शॉर्टकट सेंटर या फिर वॉल्यूम पैनल, वो सारा उसी तरह हो जाएगा। तो ये चेंजेस इसमें किया गया है, यानी android 12 में ये आपको देखने को मिल जाएगा। और दूसरा अपडेट है फ्लूइड मोशन एंड एनिमेशन, यानी कि जब आपका स्क्रीन लॉक रहेगा तो लॉक स्क्रीन पर जो नोटिफिकेशन आए हुए होते हैं उसे जैसे आप हटा देंगे तो उसके बाद जो आपका क्लॉक होता है वो बड़ा हो जाएगा, पूरे स्क्रीन पर आ जाएगा, यानी जो क्लॉक है वो लार्ज साइज का हो जाएगा। तो ये नया फीचर दूसरा ऐड किया गया है android 12 update में। तीसरा फीचर है रीडिजाइंड सिस्टम स्पेस, यानी कि जब आपका नोटिफिकेशन बार में कोई नोटिफिकेशन आता है तो वो छोटा आता है, लेकिन अब से क्या होगा कि android 12 update आने के बाद जो नोटिफिकेशन बार में नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेंगे वो बड़े-बड़े साइज में देखने को मिलेंगे। और इसमें एक नया फीचर ये आया है कि अब आप पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके वॉइस कमांड दे सकते हैं, जैसे गूगल असिस्टेंट को, सीरी को, इस तरह से आप वॉइस कमांड दे सकते हैं। अब आपको जो पावर बटन है उसे देर तक प्रेस कर कर रखना है और वहाँ से जो है वॉइस कमांड का फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। चौथा इसमें फीचर ऐड किया गया है private and secure by design, यानी कि अब आपको सेटिंग में एक नया डैशबोर्ड मिल जाएगा जिसमें आपको सारे ऐप्स देखने को मिलेंगे और वहाँ पर ये देखने को मिलेगा कि आपने किस किस ऐप को परमिशन दे रखा है, यानी अलाउ कर रखा है, और कौन-कौन से ऐप्स जो है आपके डाटा को यूज़ कर रहे हैं, एक्सेस कर रहे हैं। तो वहाँ पर आप इकट्ठे देख सकते हैं, एक डैशबोर्ड आपको देखने को मिल जाएगा। और वहीं पर आप किसी को हटाना चाहते हैं परमिशन से तो उसे भी आप हटा सकते हैं, वहाँ पर ये काम भी आप वहाँ से कर सकते हैं। और दूसरा क्या है कि माइक और कैमरा को जो ऐप यूज़ कर रहे हैं उसके लिए एक कॉर्नर में आपको नया सेंटर देखने को मिल जाएगा जो आपको बताएगा कि ये ऐप जो है आपका कैमरा और माइक यूज कर रहा है, और वहाँ से आप उसे भी हटा सकते हैं अगर आप चाहते हैं। और पांचवा फीचर इसमें ऐड किया गया है अलाउ परमिशन टू टाइप्स, यानी कि जैसे कि आप लोकेशन ऐप यूज करते हैं तो लोकेशन ऐप यूज करते हुए क्या होता है कि अगर आपको अलाउ करना है, परमिशन देना किसी चीज़ को, किसी लोकेशन को, तो आप वहां पर दो टाइप से लोकेशन को परमिशन दे सकते हैं। एक हो प्रिसाइज, दूसरा है अप्रोक्सीमेट।
यानी कि जब आप प्री साइज कर देंगे तो वो हमेशा के लिए परमिशन हो जाएगा और अप्रोक्सीमेट करेंगे तो वो कुछ देर के लिए रहेगा, बाद में वो अपने आप हट जाएगा। तो एक नया फीचर ये ऐड किया गया है लोकेशन ऐप में। android 12 में ये नए नए फीचर्स ऐड कर दिए गए हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली। अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया है तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और इसी तरह का नॉलेजेबल कॉन्टेंट पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर दीजिए। और मुझे आप पर पूरा विश्वास है कि आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही तो इस वीडियो के नीचे COMMENT कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर से करूंगा। और मुझसे आप इंस्टाग्राम पर भी बात कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में अगर आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर आप अपने फ़ोन में आए अपडेट्स की स्क्रीनशॉट या फिर कोई प्रॉब्लम है तो उसे शेयर कर सकते हैं।